नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Pragati Media. यह वीडियो आप लोगों के हित के लिए बनाई जा रही है। आप लोगों के काफ़ी क्वेश्चन थे कि मीडिया माइक को किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। हमने इससे संबंधित कुछ वीडियो पहले भी डाली हुई है, लेकिन उसमें हमने एक अलग केबल के द्वारा वह वीडियो बनाई थी। लेकिन आपको आज हम जो वीडियो दिखा रहे हैं वो आपको हम लाइव वीडियो दिखाएंगे, जिसमें मीडिया माइक के द्वारा आपको कनेक्टिविटी करवा के दिखाएंगे, उसको किस तरह से यूज किया जाता है वो आपको दिखाएंगे, उसको किस तरह से फ़ोन में आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो आपको हम लाइव आज करके दिखाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास में मीडिया माइक है तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हैं कि आपका मीडिया माइक इस्तेमाल हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अगर आपके मीडिया माइक में आवाज़ नहीं आ रही है, आपके कैमरे में आवाज़ नहीं आ रही है, तो आप इसके लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो कि आपका मीडिया माइक शायद ख़राब है। उसकी कुछ सेटिंग होती है जो आज आपको हम लाइव करके दिखाएंगे। तो जो हमारे Pragati Media के साथी हैं जिनके पास मीडिया माइक है, वो भी इस वीडियो को कृपया करके ध्यान से इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो दोस्तों, आपके पास में जो मीडिया माइक दिया जाता है वो आपको यहाँ पे दो मीडिया माइक की केबल दी जाती है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको जो मीडिया माइक दिया जाता है वो इस तरह का एक ब्लैक बॉक्स होता है। एक, इसके ऊपर एक ब्लू कलर का बॉक्स और होता है, उसके कवर के लिए एक ये ब्लैक कलर का बॉक्स होता है, इसमें ये केबल होती है। और मैं आपको बताना चाहूँगा जो ये केबल होती है, ये वाली केबल जिसका आप देख सकते हैं छोटी केबल है, ये फ़ोन में इस्तेमाल होती है। इसके बाद में मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहीं से ही आपको लाइव कि इसके बाद में ये फॉर्म होती है। इस फॉर्म को आप मीडिया माइक पे ऊपर की तरफ लगाते हैं, जैसे आपने न्यूज़ वगैरह में देखा होगा या जहां भी मीडिया रिपोर्टिंग करते समय देखा होगा। ये इसको आप, ये पॉलीथीन में होती है, आप इसे पॉलीथीन से बाहर आ, निकाल लीजिए। ये हमने इसको पॉलीथीन से बाहर निकाल लिया है। और आपको जो इसमें फॉर्म लगानी होती है ये आपको ऊपर की तरफ पे लगाना होता है। मैं अकेला हूँ इसलिए मैं थोड़ा इसको संभाल नहीं सकता, तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो आ, इसमें जो छेद से, से आपको देखेंगे छेद से, से तो वहाँ आपको ये फॉर्म लगाना होता है। ओके, और इसके बाद पहले आपको क्या करना होता है, मैं आपको इसको थोड़ा सा, मुझे इसके डिस्टर्बेंस हो रहा है इसलिए मैं अपने साथी से चाहूँगा कि वो मेरा थोड़ा सहयोग करे। और इसमें मैं आपको बता दूं कि ये इसमें एक सेल होता है, ये सेल को आपको इसमें सेट करना होता है। ये देखिए, मैं इसको यहाँ रख देता हूँ और मैं आपको एक एक प्रोसेस बता रहा हूँ जैसे कि आपको दिक्कत ना आए। ये सेल पैक है, कंपनी का बजट हो चुका है कि सेल को पैक करके दिया है। इसको मैं फाड़ लेता हूँ। और ये आप जो देखेंगे यहाँ पे जो बटन्स हैं, तीन बटन देखेंगे आपको, इसमें ऑफ, नॉर्मल और टैली इसमें लिखा हुआ है। इसके जस्ट नीचे यहाँ आप देखेंगे यहाँ लाइन बनी हुई है, तो इसको आप यहाँ से इस तरह से पकड़ के और इसे नॉर्मली आप खोलेंगे। तो इसे आप इस तरह से खोलिए और सेल, ये तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसे आप सेल को यहाँ पर आप सेट कर दीजिए। इसको आप सेल को लगा लीजिए, आपको सेल लगाना ही आता होगा, और इसे आप बंद कर दीजिए। <clears throat> बंद करने के बाद में आप उसके बाद में आपको एक दो तरह की केबल दी होती है। एक इस तरह की पॉलीथीन में केबल होगी, ये मोटी पिन वाली केबल होती है जो कि कैमरे में यूज आती है। आपके पास शायद कैमरा हो तो आप इसको यूज कर सकते हो। तो आपको मैंने जैसे बताया कि माइक को, माइक में किस तरह से सेल लगाना होता है और उसकी फॉर्म को किस तरह से सेट करना होता है। उसके बाद में क्या करना होता है कि जो मैंने आपको पहले केबल दिखाई थी, इस तरह की आपको केबल मिलती है, और जो मैंने केबल दिखाई थी कि ये इस तरह से इसकी छोटी पिन होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसका एक कनेक्टर ये रहता है, ये आप देख सकते हैं, ये तीन पॉइंट का रहता है, आप इसे देख सकते हैं। और इसके दो कनेक्ट, दो पॉइंट होते हैं, एक साइड में ऐसा रहता है और एक तरफ में इस तरह से रहता है। हमने सेल लगा चुके हैं, हमारा माइक रेडी हो चुका है फिफ्टी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट इस माइक को हम इस केबल को इसके साथ में अटैच करते हैं। अटैच करते समय आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे एक बटन बना हुआ है, बटन बना हुआ। आप इसे फोर्सली लगाएंगे तो शायद ये लूज होने का या टूटने का डर हो सकता है। ऐसे ही हमारे पास में jaankari आ चुकी है जिनके लूज या टूट चुके हैं। आप इस, ये बटन होता है, आप इस बटन को दबाइए, हल्का सा दबाइए, पंप हो जाएगा। आप इस बटन को दबाइए और ये तीन शॉर्ट हैं, इसमें आप इसको अटैच कर दीजिए। ये तीन शॉर्ट हैं, इसमें आप अटैच कर दीजिए। ये हमारा ट्वेंटी परसेंट माइक रेडी हो चुका है। उसके बाद में जो केबल है, इसको मेरे पास में फ़ोन है मेरा, मेरा Redmi Note 5 Pro, ये मैं फ़ोन यूज कर रहा हूँ।
और मेरे को फ़ोनों का ज़्यादा शौक नहीं है, लेकिन थोड़ा काम के हिसाब से आ, मेरे मेरे लिए ये ठीक है। हाँ, मैं इसमें एक चीज़ कर रहा हूँ, जैसे देखिए इसमें मेरा कवर लगा हुआ है, लेकिन इस कवर को मैं अभी हटा दे रहा हूँ। क्यों? कभी-कभी ऐसा होता है कि कवर की वजह से जो केबल होती है वो अच्छे से सेट नहीं हो पाती है, तो इस कवर को मैं हटा देता हूँ। ये मैंने अपना कवर हटा दिया है, ये मेरा फ़ोन ओके हो चुका है जैसा मेरा फ़ोन था। अब मैं क्या करता हूँ कि इसमें इसका जो शॉर्ट होता है जहाँ पिन लगाते हैं वहाँ पे इस फ़ोन की जो शॉर्ट में ये पिन मैं लगा देता हूँ। लगाने के बाद में अब आपको मैं एक दो एप्लीकेशन के डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा। एक का नाम है ओपन कैमरा, <clears throat> दूसरे का नाम है सिनेमा एफ फाइव। उन दोनों का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ओपन कैमरा के द्वारा ही यह वीडियो बन रही है जो आप अभी वीडियो देख रहे हैं। मेरे पास में भी एक एक्सटर्नल माइक है, मैं उसी के द्वारा ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि इसके अलग मैं बनाता हूँ तो उसमें वॉइस की कमी आ सकती है या वॉइस में थोड़ी बहुत दिक्कत आ सकती है। तो आप इन चीज़ों को बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि आपको माइक किस तरह से सेट करना है, ये बहुत ज़रूरी है। और आप इसके समय ज़बरदस्ती ना करें, फोर्स लेना करें, जिससे ये डैमेज हो सकता है। ये डैमेज हो गया तो माइक ख़राब है, इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी नहीं लेती है। माइक देखने में बहुत अच्छा है, बहुत सुंदर आवाज़ है और आप इसे दूर से भी करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छी आवाज़ मिलती है। हाँ, मैंने फ़ोन ले लिया है। फ़ोन को अब मैं इसमें क्या करूँगा, दो एप्लीकेशन होती है मैं इंस्टॉल करूँगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने दोनों एप्लीकेशन इंस्टॉल की हुई है। देखिए मेरे फ़ोन में कुछ पर्सनल चीज़ है तो आप उन चीज़ों को ना देखते हुए केवल आप एप्लीकेशनों को देखें। देखिए इसमें आप देख सकते हैं कि एक साइड में यहाँ पर ओपन कैमरा और एक है सिनेमा एफ फाइव करके, हमने दो एप्लीकेशन इसमें इंस्टॉल की हुई है। तो अभी हम क्या करेंगे, सिनेमा एफ फाइव इस जगह नहीं है, सिनेमा एफ फाइव ये दूसरी जगह पे है। सिनेमा एफ फाइव ये है, ये एप्लीकेशन है, आप इसको देख सकते हैं। आ, ये देखिए ये एप्लीकेशन है सिनेमा एफ फाइव करके। ये एप्लीकेशन मैं आपको दोनों का लिंक दे दूंगा, आप ये दोनों इंस्टॉल कर लीजिए। आप इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से और अच्छे से समझिए, इसलिए मैं इसको लॉन्ग बना रहा हूँ और बहुत ही डीपली बना रहा हूँ। इसमें किसी भी तरह की कोई कमी नहीं छोड़ रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोगों की मैंने दिक्कतें देखी हैं जो उनको दिक्कत आ रही है, इसलिए हम इस इस वीडियो को बहुत ही डीपली तरीके से बना रहा हूँ मैं। तो आप सिनेमा एफ फाइव मेरे को सही लगती है वॉइस को, वॉइस की फ्रिक्वेंसी चेक करने के लिए। तो सिनेमा एफ फाइव की जब आप इसको इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करने के बाद में इंस्टॉल करने के बाद में ये आपके कुछ अलाउ मांगेगा आपसे, अलाउ कर आए, मेरे ऑलरेडी इंस्टॉल है तो इसलिए मैं अलाउ नहीं करूँगा। लेकिन आप जब इंस्टॉल कर लेंगे, अलाउ आप अटैच कर देंगे, उसके नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन आएगा तो आप नेक्स्ट नेक्स्ट कर दीजिए। अलाउ का शायद मेरे हिसाब से मांग, हाँ पिक्चर के अलाउ माँगता है। और इसके बाद में इसकी सेटिंग पे आप चले जाएं, यहाँ ऊपर सेटिंग पे आप, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आ, मैं यहाँ पे इसको देख लेता हूँ। मैं देखिए अगर एक बार बैक और आ जाता हूँ, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलने के बाद में ये तीसरा पॉइंट मिलेगा आपको यहाँ पर इस तरह से। यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर एक तीसरा पॉइंट मिलेगा जिसमें एक साउंड का एक साइन बना हुआ है, साउंड का साइन बना हुआ है और तीन लाइन, तीन लाइन तीनों दिशा में निकली हुई हैं। तो उस साउंड वाले लाइन पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद में आपको इसमें इसके ठीक सामने, इसके ठीक सामने आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ऑडियो सोर्स लिखा हुआ है और उसके नीचे कुछ भी लिखा हो सकता है। ऑडियो, ऑडियो सोर्स पे आप जाइए और इसके ऑडियो सोर्स पे, ऑडियो सोर्स पे जाइए और इसके सेकंड ऑप्शन होगा या कोई भी ऑप्शन हो सकता है, इसमें एक्सटर्नल माइक, एक्सटर्नल माइक पे आप क्लिक कर दीजिए। देखिए मैंने आपको दिखाया है कि मैंने ऑडियो सोर्स में सेटिंग के साउंड वाले बॉक्स में जाके एक्सटर्नल ऑडियो सोर्स में जाके एक्सटर्नल माइक पे मैंने क्लिक कर दिया है। ये मेरा 80% मेरा काम कंप्लीट हो चुका है। तो मेरी सेटिंग हो चुकी है। इस तरह से आपको मैं ओपन कैमरा भी जाएंगे तो ओपन कैमरा में भी सेटिंग में जाके ऑडियो सोर्स में जाके आप एक्सटर्नल माइक पे क्लिक कर सकते हैं। और आपको कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। वैसे मैंने आपको डीपली बता दिया है जिससे कि आपको डाउट ना रहे। अब हमने यहाँ पे ये रेडी कर दिया है, आप देख सकते हैं ये मैंने रेडी कर दिया है, ओके कर दिया है। और इसकी ये केबल, हाँ मैंने सही केबल लगाई हुई है। केबल का आप थोड़ा सा ध्यान देखें कि आपकी केबल सही है कि नहीं है। मेरा माइक रेडी है, मैंने सेल वगैरह लगा दिया है, सेटिंग कर ली है। अब मुझे इसमें यहाँ पर देखना है कि यहाँ पे जब मैं, देखिए आप जब कैमरा लगाएंगे, माइक के जब लगाएंगे तो यहाँ पे आपको एक साइन दिख जाएगा जो कि आपका वेरीफाई करता है कि आपका माइक इसके साथ में अटैच हुआ है कि नहीं हुआ। जैसे आप जो एयरफोन्स लगाते हैं तो उसकी साइन आ जाता है कि आपका फ़ोन एयरफोन्स अटैच हो चुका है। इस तरह से इसका भी साइन आ जाता है कि आपका यहाँ पे माइक अटैच हो चुका है। यहाँ पे जब मैं इसको स्टार्ट करूँगा तो स्टार्ट करने के बाद में यहाँ पे कुछ फ्रिक्वेंसी दिखाएगा रेड और ग्रीन में, वो आप ध्यान से देखिएगा। तो मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ और मैं इसको फ्रंट इसको मैं स्टार्ट कर देता हूँ, एक सेकेंड। इसका फ्रंट कैमरा नहीं चल रहा है, इसका बैक कैमरा ही चलेगा, इसलिए मैं इसको स्टार्ट कर देता हूँ। ओके, तो ये मेरी वीडियो आई थिंक, देखिए ये मेरी वीडियो स्टार्ट हो चुकी है और आप देख रहे हैं यहाँ पे लाइनिंग कुछ आ रहे हैं, नंबर्स आ रहे हैं और नंबर्स आने के बाद में यहाँ पे कुछ एक फ्रिक्वेंसी का दिखा रहा है। अभी मेरा माइक ऑफ है इसलिए यहाँ पे अभी कुछ नहीं आ रहा है। मैं माइक को ऑन कर देता हूँ और अब मैं बोलता हूँ हेलो हेलो हेलो। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, hello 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 hello. मैं एक बार बंद करने के बाद हेलो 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 हेलो, वो चालू करने के बाद में हेलो हेलो। हाँ, ये माइक देखिए आप चेक कर सकते हैं, इसे आप normal hello hello okay hello, ठीक है। तो आप इसे एक बार चेक कीजिए कि माइक किस तरह से आएगा। और अब देखिए मैंने जैसे माइक अभी चालू सबसे टॉप पर कर दिया, टैली पे कर दिया है, तो माइक के आप फ्रिक्वेंसी देखिए, हेलो हेलो हेलो। हाँ साथियों, आप अभी फ्रिक्वेंसी देख सकते हैं कि फ्रिक्वेंसी इसकी किस तरह से है। और मैं भी केबल लगा के नहीं दिखा रहा, लेकिन आप इसकी ग्रीन लाइट को आप देख सकते हैं कि इसकी ग्रीन लाइट से ही इसकी फ्रिक्वेंसी पता लग रही है। और मैं इसकी अभी फ्रिक्वेंसी जैसे मैं अभी माइक की जैसे बंद कर देता हूँ और अभी मैं इसको बोलता हूँ तो आप इसके देख सकते हैं कि अब इसका फ्रिक्वेंसी बहुत कम हो रही है, ठीक है ना। हेलो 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 हेलो। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि आपका माइक काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा है। इस तरह से आप ओपन कैमरा से भी बना सकते हैं, सिनेमा एफ फाइव से भी बना सकते हैं और इसको आप हर तरीके से अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन आपके हर प्ले स्टोर पे आपके इस्तेमाल हो जाएगी। आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा, कई बार मैंने देखा है कि आप जब रिपोर्टिंग लेने जाते हैं तो माइक को आप जैसे सपोज मैं एक रिपोर्टर नहीं बल्कि मैं एक यूज़र हूँ या मैं एक वॉलंटियर हूँ, जो मैं बोलने वाला हूँ जिसका आप इंटरव्यू ले रहे हैं, तो आप वो इंटरव्यू यहाँ बोल रहा है लेकिन आपने माइक को इस तरह से रखा हुआ है, इस तरह से, या आपने माइक को इस तरह से रखा हुआ है, या आपने माइक को इस तरह से कर दिया है, मतलब माइक को आप इस तरह से, से घुमा रहे हैं। तो मैं आपको थोड़ा एक फ्रैंकली बता रहा हूँ, आप इस तरह से ना करें, उससे आपकी वॉइस बहुत ज़्यादा डाउन होती है। अभी वॉइस नहीं आएगी क्योंकि मैंने केबल निकाल दी है और मैंने कैमरा भी बंद कर दिया है अपना। तो आप हमेशा माइक को जब आप अपना इंटरव्यू लें, जैसे मैं एक रिपोर्टर हूँ तो मैं पहले पूछूंगा सबसे पहले आप किसी, अगर किसी की खबर देना चाहते हैं तो पहले अपने बारे में आप बताएं कि आ, मैं Pragati Media से और आपका जो नाम है, आप कहाँ से बात कर रहे हैं और आप क्या खबर लेने आए हैं और आप किन से बात करने जा रहे हैं और किस खबर के बारे में आप उनसे जानकारी ले रहे हैं। ये आप कुछ जानकारी चार से पाँच पॉइंट आप लिख लीजिए या आप उनको याद कर लीजिए और पहले सबसे पहले अपने बारे में बताएं। मैंने कई लोगों को देखा है कि जो कई लोग ऐसे होते हैं कि जो वीडियो बनाते हैं, जब रिपोर्टिंग करने जाते हैं, अपना इंटरव्यू देते हैं, तो इंटरव्यू देते समय ऐसी जगह, ऐसे बैकग्राउंड ले लेते हैं जो कि बहुत गंदा होता है। गंदी सी दीवार ले ली या गंदा सा पर्दा ले लिया या एक बेकार जगह ले ली जो देखने में अच्छी नहीं लग रही है। तो थोड़ा बैकग्राउंड का थोड़ा ध्यान दीजिए, क्योंकि लोग देखेंगे तो वो देखने में आपका अच्छा लगे। इस बैकग्राउंड का आप ज़रूर ध्यान दें। उसके बाद में आपको, आप माइक अगर जैसे इंटरव्यू लेते हैं, एक चीज़ मैंने और देखा है, <coughs> एक मैंने और देखा है कि आपका कैमरा सीधा है, अभी आप देख पा रहे हैं तो मैं बिल्कुल बीचों बीच में खड़ा हुआ हूँ, बीचों बीच में खड़ा हुआ हूँ। मैंने अपने आप को अपने कैमरे के अपने फ़ोन, अभी मैं फ़ोन से ही बना रहा हूँ, ओपन कैमरा एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल की हुई है और मैं फ़ोन से ही बना रहा हूँ। मैं बीचों बीच में खड़ा हुआ हूँ। मैंने कई बार देखा है इंटरव्यू देते समय जो रिपोर्टर, कई रिपोर्टर ऐसे, कुछ रिपोर्टर ऐसे होते हैं जो इस तरह से खड़े हो जाते हैं कोने में, या इस तरह से खड़े हो जाएंगे, या इस तरह से खड़े हो जाएंगे कि उनका मतलब पूरा फेस ही नहीं आ रहा है। तो इन चीज़ों को, छोटी-छोटी बातों को, ये नॉर्मली बात होती है, इन चीज़ों को आप थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं। आप रिपोर्टिंग करते समय एक चीज़ का और ध्यान दें कि आप रिपोर्टिंग करते समय हमेशा आप घबराएं नहीं। आप ये ना सोचें कि कोई देख रहा है या कोई जो चीज़ है, आप बिल्कुल कौन क्या सोचेगा क्या नहीं सोचेगा, आप बिल्कुल भी ना घबराएं और रिपोर्टिंग एकदम बेहतर तरीके से करें, बेहतर तरीके से बोलें, जितना आप पर प्रयास होता है इतना बेस्ट दें। आप भी प्रोफेशनल नहीं है, कोई प्रोफेशनल नहीं है, सब कोई सीख के नहीं आया, हर कोई सीखता है और हर किसी का अपने अपना लाइन अलग होती है। मैं भी IT sector, मतलब मैंने भी कंप्यूटर साइंस पढ़ी हुई है, तो मैं एक इंजीनियर हूँ, लेकिन मैं एक मीडिया में आप लोगों को गाइड करता हूँ, आप लोगों को मैं साथ देता हूँ और आप लोगों का साथ से ही मैं आज मीडिया के एक अच्छे लेवल पे आया हूँ। तो कहीं ना कहीं मेरी मेहनत और आप लोगों का साथ इसमें है। तो आपको कहीं घबराना नहीं है, आपको ये नहीं सोचना है कि आप अभी क्या है, आपको अपना बेस्ट देना है। दूसरी बात कि कई बार रिपोर्टिंग देते समय लोगों की वॉइस बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती है, या वो घबरा जाते हैं, या वो होपलेस हो जाते हैं। तो आप कभी भी रिपोर्टिंग दें या आप कोई मीडिया के द्वारा कोई रिपोर्टिंग बनाएं तो आप हमेशा ये सोचें कि आपके सामने काफ़ी लोगों, काफ़ी हज़ारों लोगों की भीड़ पब्लिक बैठी हुई है और आप उन लोगों को संबोधित कर रहे हैं, मतलब उन लोगों को आप भाषण दे रहे हैं, एक लेक्चर दे रहे हैं, उनको आप ये चीज़ समझा रहे हैं।
आप ऐसा सोच सकते हैं या आप ऐसा सोच सकते हैं कि आपके सामने दो से तीन पर्सन बैठे हुए हैं या एक पर्सन बैठा हुआ है, उससे आप बता रहे हैं कि आप इस चीज़ का ऐसे यूज कीजिए या आप उसे कोई जानकारी आप दे रहे हैं। आप हमेशा ये ना सोचें कि आप कैमरे में रिकॉर्ड हो रहे हैं, आप हमेशा दूसरों को जानकारी दे रहे हैं, इस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करें। तो मैंने बताया कि आप अपने इंटरव्यू कैसे दें। अब सेकंड बात आती है कि आप सामने वाले का इंटरव्यू कैसे लें। तो हमेशा जैसे आप सपोज कि आ, कोई ए पर्सन मैं हूँ, बी पर्सन जिसका मैं इंटरव्यू लेना चाहता हूँ वो है, तो सबसे पहले तो आप माइक को हमेशा जो आपकी माइक आईडी होती है, माइक आईडी को हमेशा शो कराएं कि आप किस मीडिया से हैं, आप किसी भी मीडिया के हैं वो आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं, माइक आईडी को शो कराएं। माइक आईडी को शो कराते समय आप नीचे से पकड़ें और इसको आप अपने फेस से इतना लगाएं, यहाँ पे आपकी वॉइस काफ़ी अच्छी आएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसको लगाने के बाद में पहले आप अपना इंटरव्यू बोलने के बाद में फिर बी पर्सन खड़ा बैठा हुआ है तो बी पर्सन को आप उनको आ, पहले बोले कि सर आप बोलिए, फिर आप जब बोलते हैं तो आप भी पहले अपना फिर माइक ले लें, माइक लेने के बाद में फिर आप बोलें, फिर आप उनसे पूछना चाहते हैं, फिर उनका माइक उनके लगा उनके फेस पे उनके पास लाए, फिर आप जो बोल रहे हैं फिर से बोले। अब कभी-कभी ऐसा भी होता है कि हमने देखा है कि जिनका आप इंटरव्यू ले रहे हैं उनके पास ही माइक रहता है और आप जो बोलते हैं आपकी वॉइस आती नहीं है। इन छोटी-छोटी बातों का आप ज़रूर ध्यान रखें और कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो आप एक बार ज़रूर पूछ लें। मैंने आपको माइक का बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना बताया है और आपको कभी भी कभी भी दिक्कत आती है तो मैं इसके लिए आ, कुछ भी नहीं कर सकता। आप एक बार हमसे और डिस्कस कर लें। मैं आपको एक यही सजेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को एक बार और ध्यान से देखें। पहले की वीडियो से हमने इसको लाइव करके बताया है कि आप इसको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। और कैमरे वाली जो केबल है, कैमरे वाली केबल उसे आप नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कैमरे की केबल आप लगाते हैं। और जो ये केबल है, आप कुछ लोगों का ये प्रश्न होगा कि ये केबल आपकी जो फ़ोन वाली केबल है ये आपको मार्केट में आपको नहीं मिलेगी और मार्केट में मिल जाएगी तो कह नहीं सकता, क्योंकि ये केबल हम बनवाते हैं, हमारे मीडिया की एजेंसी बनवाती है इस केबल को, क्योंकि फ़ोन में सपोर्ट होने के लिए। कुछ पोर्ट्स वगैरह आते हैं लेकिन उनमें दिक्कतें हो जाती हैं, वो अच्छे भी नहीं लगते हैं, इसलिए इस केबल को हम बनवाते हैं स्पेशली। तो धन्यवाद दोस्तों, आपने अपना इतना समय दिया, बहुमूल्य समय दिया और इस वीडियो को देखा। और आपको जब भी, भी कोई दिक्कत या परेशानी आती है तो आप हमें ज़रूर पूछिए, और आपको जब भी कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप हमसे एक बार डिस्कस कर सकते हैं। नमस्कार, जय हिंद।